हमारो धनो राधा श्री राधा श्री राधा, जीवन धनो राधा श्री राधा श्री राधा, हमारो धनो राधा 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 राधा, हमारो धनो राधा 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 राधा, हमारो धनो राधा श्री राधा श्री राधा, परम धनो राधा श्री राधा श्री राधा।
और आप इस गुरुकुल में कब से आए? कितने साल हो गए गुरुकुल आए हुए?
ग्यारह महीने हुए।
ग्यारह महीने हुए गुरुकुल में आए हुए और पांच महीने पहले इनको याद हो गई, यानी और मात्र छह महीनों में आपको गीता याद हो गई।
जी।
ये तो अब मुझे पता चला है, मात्र छह महीनों में पूरी की पूरी गीता याद हो गई। सच? सप्तम अध्याय का चौथा श्लोक बोलना।
भूमिरापो नलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति इयं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा।
और जानना चाहता हूँ, अभी आप इसी में रहोगे या शादी करोगे या सन्यासी बनोगे? क्या आपकी इच्छा क्या है? आपकी इच्छा क्या है? सही साधु, साधु बनने की इच्छा है।
साधु
मतलब इतनी छोटी उम्र में आपकी ये इच्छा क्यों आई कि साधु बनना चाहिए? क्या इच्छा है कि साधु बनने से क्या फायदा है? नमस्कार दोस्तों, जनता की आवाज़ में आप सभी का स्वागत है। मैं kanhaiya sharma, आज हमारे साथ सूर्य नारायण दास जी हैं और आज हम सूर्य नारायण दास जी के जीवन के बारे में बताता हूँ। पहले तो मैं, क्योंकि इनकी एज मात्र दस ग्यारह साल हैं और इनकी एज में ये गीता, ये भगवत गीता इनको पूरी याद है। इनको कौन से भी प्रश्न से, कौन सा भी श्लोक, कौन से अध्याय से भी पूछ लो, ये बता देंगे। जी हाँ, कौन से श्लोक कौन से अध्याय से भी पूछ लो, ये पूरी इनको याद है। और साथ ही साथ इनको यहाँ याद, मतलब कितने टाइम हो ये बताऊं, यहाँ आए हुए इनको ग्यारह महीने हुए और आज से चार पाँच महीने पहले इनको याद हो चुकी थी, यानी मात्र छः सात महीनों में ही इनको याद हो गई पूरी की पूरी गीता। और साथ ही साथ जैसे एक बात कहे ना, जैसे गीता के साथ साथ जैसे भागवत, भागवत का भी अध्याय एक शुरू कर दिया है और अभी कुछ अध्याय इनको याद हो गए और ये जल्दी, इनका कहना है, अभी मैं बात करेंगे कितने टाइम में ये याद कर लेंगे। और जैसे कि इनके माइंड में, जैसे मम-, मेरे फ़ोन में मेमोरी कार्ड की चिप लगी हुई होती है ना, वैसे के वैसे हर किसी के फ़ोन में मेमोरी कार्ड होता है, टेप रिकॉर्डर में कुछ ना कुछ कैसेट होती है, इनके एक माइंड में ऐसी एक चिप लगी हुई है जिसमें जो भी ये पढ़ते हैं वो याद हो जाता है। ये एक गॉड गिफ्ट ही कह सकता हूँ, या मेरे को तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं पिछले जन्म में इनको कहीं गीता याद थी, एक बार पढ़ने से भी याद हो गई। कहीं ऐसा भी हो सकता है, मैं विश्वास करता हूँ पुनर्जन्म में, और जो याद विश्वास करते हैं वो बताएंगे। तो ऐसी कोई चिप है, वरना बच्चों को टेबल 5 की टेबल, 10 की टेबल, 9 की टेबल, 17 की टेबल याद नहीं रहती है। वहाँ इतनी बड़ी गीता याद करना, एक ये तो परमात्मा का, गुरुओं का, संतों का आशीर्वाद ही होगा। और आशीर्वाद जैसे किसी को हृदय से मिलता है कि हाथ रखने से आशीर्वाद भी नहीं मिलता, जैसे पिछली बार संत महात्माओं ने बताया था। तो आज इनसे हम मुलाकात करते हैं और जानते हैं, आप अपने विचार इस बारे में ज़रूर बताना, गीता के बारे में, और ये सूर्य नारायण जी के बारे में अपने विचार कमेंट कर देना, बीच में, स्टार्ट में, और किस प्रकार लगा मुझे ज़रूर बताना, क्यों मेरी कोशिश रहती है। हालांकि हमारे भारतवर्ष में बहुत सारे ऐसे बालक हैं जो 5 वर्ष में, एक ऐसा बच्चा चाणक्य भी है जो कोई से जिक्के याद है उनको, बहुत सारे हैं। तो उन बच्चों को लेके आपका क्या विचार है, हमारे संस्कृति को लेके ये जो कर रहे हैं इनके प्रति क्या विचार है, और इनके भाव आप अगर जानेंगे ना, आपके हृदय में जो हृदय है ना वो एक बार गदगद हो जाएगा कि इतने छोटे नन्हे बालक के ये भाव देख के मेरे तो कहूँ ना एक लड्डू फूट रहे, वो बात हो रही है। मतलब खुशबू आ रही है, जैसे फूल जैसे खिलने लगता है तो उसकी खुशबू पूरे के पूरे बाग में हो जाती है। वैसे अगर ऐसा बच्चा है कोई अगर पढ़ाई कर रहा है गीता का अध्याय, अपने गुरुकुल का नहीं, अपने कुल का नहीं, अपने जगत का भी कल्याण कर रहा है। तो अब इनसे समय ना लेते हुए इनसे बात करते हैं और शुरुआत करते हैं। पहले तो आपका हमारे सभी दर्शकों के सामने इस चैनल पर आपका स्वागत करता हूं और राधे राधे।
राधे राधे।
आपका पूरा शुभ नाम?
सूर्य नारायण दास।
सूर्य नारायण दास। और आपकी उम्र क्या है अभी?
ग्यारह।
11 साल है, और 11 साल है। और जैसे कि मैंने सुना है आपको ये भगवत गीता पूरी याद है, कंठस्थ है।
जी।
ये कब से कंठस्थ है आपको, मतलब कितने साल हो गए आपको कंठस्थ? कि सबसे पहले कब हुई थी, कितनी एज थी उस समय?
पाँच महीना।
5 महीने। चलो 5 महीने हो गए याद हुए हुए। चलो ये मैं जानना चाहता हूँ, अगर कोई भी श्लोक मैं कभी भी कहीं से बोलूँगा आपको याद रहेगा?
जी।
अच्छा, तो मैं इस गीता के बहुत कितने श्लोक है टोटल? टोटल कितने श्लोक है इसमें?
सात सौ।
700 से कम ज़्यादा नहीं है?
नहीं।
एक भी कम एक भी ज़्यादा नहीं है?
नहीं।
ये आपको कि, किसने कहा? आपके गुरुजी ने कहा इसमें इतने हैं, या आपने पढ़ा तब पता चला? कैसे?
गुरुजी ने।
गुरुजी ने कहा तब आपको पता चला। चलो, इस भगवत गीता में मेन महत्वपूर्ण कौन सा श्लोक आपको सबसे अच्छा लगा, कौन से अध्याय का है जो आपके जीवन में सबसे ज़्यादा आपको लोग मतलब प्रिय हुआ?
धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामकाः पांडवाश्चैव किमकुर्वत संजय।
इस श्लोक का आपने पढ़ा, इसका अर्थ बता सकते हो हमें? अर्थ याद नहीं है। ये कौन से अध्याय का कौन सा श्लोक है पता है?
पहला अध्याय का पहला नंबर।
पहला अध्याय का पहला नंबर। तो मुझे ये बताइए, दूसरे अध्याय का तीसरा नंबर श्लोक बताइए।
क्लैब्यं मास्मगमः पार्थ नैतत्त्वयुपपद्यते क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्तोत्तिष्ठ परन्तप।
इसका भी अर्थ याद नहीं है, ओनली श्लोक याद है। अभी साथियों मैं आपके सामने एक श्लोक पूछूंगा, सामने हालांकि मैंने कोई भी प्रश्न खुलेगा मैं वही पूछूंगा। संत सप्तम अध्याय का मैं ये श्लोक पूछ रहा हूँ, अभी आप देखना, एक बार जूम कर देना। चौथा श्लोक है, सप्तम अध्याय का चौथा श्लोक बोलना।
भूमिरापो नलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति इयं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा।
मतलब आपको श्लोक सारे याद है और उनका अर्थ अभी पता नहीं है। चलो श्लोक याद है और मैं इनमें से आगे बढ़ता हूँ। सोलहवां अध्याय का लास्टवां श्लोक कौन सा है?
तस्मात् शास्त्रं प्रमाणन्ते कार्याकार्यव्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहार्हसि।
वाह, अब इनको कौन सा श्लोक पूछना है कौन सा नहीं, लेकिन मुझे इनके जीवन से बारे में जानता कि मैंने इनके कोई भी श्लोक पूछा है वो सारे बता रहे हैं, कोई भी प्रश्न निकाला हूँ सारे बता रहे हैं, और एकदम शुद्धता के साथ। मतलब एक होता है उच्चारण, मेन उच्चारण होता है कि संस्कृत में सबसे बड़ा उच्चारण होता है, और उच्चारण का अहम इन्होंने बताया। इनके आपको ये इतनी बड़ी गीता कंठस्थ किस प्रकार हुई, कैसे याद हुई?
महाराज जी ने याद कराया है।
कौन से महाराज जी, नाम बताइए उनका।
बड़े महाराज श्री पूज्य दीनबंधु महाराज जी।
और आप इस गुरुकुल में कब से आए? कितने साल हो गए गुरुकुल आए हुए?
ग्यारह महीने हुए।
ग्यारह महीने हुए गुरुकुल में आए हुए, और पांच महीने पहले इनको याद हो गई, यानी और मात्र छह महीनों में आपको गीता याद हो गई।
जी।
ये तो अब मुझे पता चला है, मात्र छह महीनों में पूरी की पूरी गीता याद हो गई। सच?
सच।
अच्छा, मैं एक चीज जानना चाहता हूँ आपको इस अध्याय में लोग आज के टाइम आपकी तरह मेरा एक लड़का है मयंक शर्मा, आपकी एज का ही होगा, वो खेल कूदने में इच्छा रखता है, यानी और इधर उधर घूमने में, साइकिल चलाने में इच्छा रखता है। आपकी ये जो खेल कूदने की थी उस समय आप पूरा आध्यात्मिक तरफ, संस्कृत गीता की तरफ बढ़ रहे हो, क्यों, कारण क्या ऐसा?
महाराज जी बोलते हैं पढ़ो, फिर चार बजे खेलना, खेलना भी होता है, सब होता है।
खेलना भी होता है? क्या खेलते हो ज़्यादा?
क्रिकेट।
क्रिकेट खेलते हो? अच्छा, क्रिकेट भी खेलते हो और गीता भी याद करते हो। सुबह कितने बजे उठते हो आप?
पाँच बजे।
पाँच बजे उठ जाते हो। और उठ के आपकी दिनचर्या बता सकते हो, सुबह उठने के बाद क्या करते हो?
नहा धो के तैयार हो जाते हैं।
हाँ।
बाद कीर्तन होता है, महाराज जी आते हैं, ठाकुर सेवा करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बाद प्रसाद बनता है।
हाँ।
प्रसाद आके नौ बजे पढ़ाई करते हैं।
हाँ।
पढ़ाई नौ से बारह तक पढ़ाई होता है।
हाँ।
उसके बाद बारह साढ़े बारह से भोजन होता है।
हम्म।
उसके बाद दोपहर में सो जाते हैं।
हम्म।
चार बजे खेलते
फिर?
रात बजे को रात कथा होता है।
हम्म।
उसके बाद प्रसाद, उसके बाद ये आधा घंटा एक घंटा पढ़ेंगे,
हम्म। हम्म।
उसके बाद सो जाएंगे।
इनकी पूरी दिनचर्या मैं थोड़ी सी जानी थी, ज़्यादा तो नहीं कह सकता हूँ। जैसे कि आप अभी वापस यहीं रहना चाहते हो या गांव की मम्मी की याद आती है, पापा की कभी याद आती है?
नहीं।
यहीं रहना चाहते हो, गांव की याद नहीं आती?
नहीं।
कितने भाई बहन हैं आपके?
अकेला हूँ, एक बहन है।
एक बहन अकेले, और गांव की याद नहीं आती। मम्मी पापा का फ़ोन है, बात होती है कभी कभी?
हम्म, होता है।
क्या बोलते हैं, बताओ बताओ।
बोलते हैं कि पढ़ाई वगैरह करते हो या नहीं, ठीक से रुको और पढ़ाई करो।
अच्छा, ठीक से वहीं रुको और पढ़ाई करो। और जैसे कि आज आप कैमरे टीवी के सामने आ रहे हो, कभी ऐसे टीवी के सामने पहली बार आ रहे हो या पहले टीवी के सामने कभी आए?
आए थे एक बार।
एक बार आए थे। कब, कितना टाइम हो गया?
दो तीन महीने हो गए।
अच्छा अच्छा, एक चीज़ और जानना चाहता हूँ, अभी आप इ- इसी में रहोगे या शादी करोगे या सन्यासी बनोगे? क्या आपकी इच्छा क्या है? आपकी इच्छा क्या है? सही साधु, साधु बनने की इच्छा है।
साधु बनने की।
मतलब इतनी छोटी उम्र में आपकी ये इच्छा क्यों आई कि साधु बनना चाहिए? क्या इच्छा है कि साधु बनने से क्या फायदा है? थोड़ा सा
साधु बनने से आराम से रुक सकते हैं, आराम से रुक सकते हैं।
हैं? अच्छा, साधु बनने के बाद यहाँ पे आराम से रुक सकते हो, इसलिए। बुरा मत माना, मैं ऐसे ही नहीं, हम थोड़ी बात कर रहे हैं। इसका एक बच्चे के सामने बच्चा बन के रहने से ये क्या होता है, आराम से बात हो जाती है। तो वो मुझे, और जैसे एक छोटी सी एक बात और पूछूं, गीता के अलावा कुछ और भी याद है या ओनली गीता ही याद है?
भागवत थोड़ा याद है।
भागवत भी याद है?
थोड़ा थोड़ा।
थोड़ा थोड़ा, कितना तो भी कितना परसेंट?
आठ दस श्लोक है याद है।
आठ दस श्लोक है। भागवत का कौन सा श्लोक आपको याद है, बताओ एक श्लोक। भाग अभी इन्होंने मुझे अभी पता चला है इनको भागवत के भी कुछ अध्याय या कुछ तक याद है, यानी वो कार्य प्रगति पर है, इस प्रकार कह सकते हैं वो पढ़ाई चल रही है भागवत कथा की याद। और आपको क्या लगता है भागवत आपको कितने समय में पूरी याद हो जाएगी?
जैसे इस, इसको आपने 6 महीने में याद किया, अब भागवत आपको कितने महीने में याद हो जाएगी?
करीब करीब चार पाँच साल लग जाए।
4-5 साल में पूरी याद हो जाएगी। चलो, अभी जो आपको याद है उनमें से कुछ मुझे सुनाएंगे, हमारे दर्शकों को सुनाएंगे? आपको पूरा भारतवर्ष देख रहा है अभी।
जयति जगति मायां यस्य कायाधवस्ते वचन रचनमेकं केवलं चाकलय्य ध्रुवपदमपि यातो यत्कृपातो ध्रुवोऽयं सकलकुशलपात्रं ब्रह्मपुत्रं नतास्मि।
इसका अर्थ पता है? अर्थ पता नहीं। चलो, मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ लास्ट में ज़्यादा समय ना लेते हुए, जैसे आपको कोई भजन ऐसा याद है ठाकुर जी का या कृष्ण जी का कोई भजन करते हो, गाना गाते हो, भजन आता है कोई, भजन कीर्तन आता है, कोई भजन आता है? चलो हम सूर्य नारायण जी से एक भजन सुनते हैं। सूर्य नारायण जी से एक हमें भजन सुनाइए।
हमारो धनो राधा श्री राधा श्री राधा, जीवन धनो राधा श्री राधा श्री राधा, हमारो धनो राधा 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 राधा, हमारो धनो राधा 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 राधा, हमारो धनो राधा श्री राधा श्री राधा, परम धनो राधा श्री राधा श्री राधा।
जैसे कि इस उम्र में ये कह सकता हूँ, अभी तक तो साहित्य के दूध के दांत भी हैं, और उस समय में धोती, कंठी और ये कंठस्थ श्लोक, संस्कृत के गीता कंठस्थ अध्याय और भगवत गीता की मतलब एक पथ पर याद करने की, और ये भजन। और मेरा इसमें आपको ये नहीं था कि कोई आपको ज्ञान प्रदर्शन करूं, लेकिन मैं ये कहूँगा ये जो भी भाइयों ने देखा है, माताओं ने देखा है, अपने बच्चे को ज़रूर दिखाना, क्योंकि उनको अंदर जो सही मैं कह रहा हूँ पढ़ाई की तरफ भी याद करें। लेकिन अब मैं इनके थोड़ा गुरुजी उनसे थोड़ी जो हमने बात की उन पे मोहर लगाएंगे कि ये जो इन्होंने मैंने हमें बताए थे तो क्या किस प्रकार सही है, या इनको इन्होंने किस प्रकार इनको याद करवाया, क्योंकि ये थोड़ा सा इतने उड़ीसा भाषा में, उड़ीसा क्या हो गया, उड़ीसा के हैं तो हालांकि फिर भी हिंदी बोल लेते पूरी, उड़ीसा पूरी आती है, है ना?
जी,
और कौन सी भाषा आती है?
हिंदी।
हिंदी, उड़ीसा दो आती है क्या? और यहाँ पे आके आपने सबके दर्शन किए, ठाकुर जी के सबके, हैं?
जी।
और कुछ बताओगे हमें या एंड करें आप भी?
मतलब
और कुछ इतना ही है गुरु जी? इतना ही है। तो जैसे कि तो ये आपने कंठी तुलसी धारण की हुई है, इसका पता है कुछ महत्व आपको?
ये
ये धारण किया आपने, इसका क्या महत्व है?
तुलसी, भक्तमाल, गीता जी, भागवत सब इसमें रुकता है।
अच्छा, भक्तिमाल। अच्छा अच्छा, कोई नहीं। तो साथियों, आपको किस प्रकार की लगी इनके बात की, हमने थोड़ा सा इनसे जीवन परिचित हुए और इनका अनुभव बताया। हालांकि अपने विचार मुझे कमेंट करके बताना, और आप कुछ कहना चाहते हो, आपको बच्चों को देख रहे हैं, सभी देख रहे हैं, कुछ माताएं देख रहे हैं, कुछ कह दो, देख रहे हैं सभी, बता दो, कुछ कहना चाहते हो तो कह दो, कुछ भी कहना चाहते हो क्या आप, ये बता दो उनको भाई इस प्रकार याद ज़्यादा होता है, याद करने का तरीका बता दो।
क्या होता है? माला जब करेंगे, जब ध्यान से बैठ के करेंगे माला, तब जल्दी याद रहेगा।
अच्छा, ये बात है, याद करने की तो मेन जड़ ये है, मुझे तो अब पता चला है। इन्होंने कहा है जैसे कि माला जब ध्यान करके बैठेंगे तब याद ज़्यादा होगा। सत्य बात है, संतों से द्वारा, गुरुओं के द्वारा मैंने यही सुना था। और आपको जैसे इनके विचार किस प्रकार के लगे और इनको जो इन्होंने श्रीमद् भगवत गीता का कहूँगा पूरा का पूरा इनको याद है कंठस्थ, और साथ ही साथ हर कोई श्लोक इनको याद है। मैंने कुछ श्लोक पूछे थे और सिर्फ भगवत गीता के साथ साथ भागवत, भागवत की भी ये इन्होंने तैयारी कर रहे हैं, भागवत की भी ये तैयारी कर रहे हैं और जल्द इनको ये कह रहे हैं भागवत भी याद हो जाएगी। लेकिन बड़ी बात तो ये छः महीनों में इन्होंने पूरी याद की है। अब इनसे जो इन्होंने जो इनको शिक्षा दे रहे हैं या जो याद करवा रहे हैं उनसे एक मिनट की बात करते हैं और फिर हम आज का विश्राम लेते हैं। साथियों, जैसे कि सूर्य नारायण जी के गुरु हैं जो यहाँ इनको जो शिक्षा दे रहे हैं विष्णु दास जी, इनसे पहले तो हम आपसे रूबरू करवाते हैं। विष्णु दास जी, आपका हमारी जनता की आवाज़ में आपका हृदय दिल से स्वागत करता हूँ, आपके चरणों में दंडवत प्रणाम करता हूँ।
राधे राधे।
राधे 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 राधे। जैसे कि इन्होंने याद कंठस्थ अभी हमने देखा इनके गीता के हर श्लोक याद है, तो हम तो ये जानना चाहते हैं कि वो कहते हैं ना, हम तो रसगुल्ले की जड़ क्या होती है गन्ना, तो हम ये जानना चाहते हैं याद करने की आपको किस प्रकार याद करवाया, ये कौन सी ऐसे मार्ग है जिसको और कोई पढ़ाई भी करता है वो भी याद कर सके, या ऐसे गीता के श्लोक हम भी याद करना चाहिए, कैसे कर रहे हैं?
देखिए, पहले तो ये है कि संत महात्मा की कृपा है, वृंदावन धाम है और महात्माओं की कृपा हो तब ये हो सकता है। जैसे ये बालक है, वैसे रिश्ते में तो हमारे भांजा ही लगेगा, लेकिन अब साधु बनने के बाद कोई तो ये रिश्ता ही नहीं है, तो ये बालक ही है।
रिश्ता नहीं,
अब ये जब गांव में था तो ऐसे याद नहीं कर पाता था, जैसे पहाड़ा है, पंद्रह के बाद सोलह का पहाड़ा तैयारी नहीं कर पा रहा था, दो तीन साल, दो तीन साल हो गया तेरे तैयारी नहीं हो रहा था।
सत्य है।
लेकिन जब यहाँ आया तो इसको ऐसे पहले माला जप करने के लिए बैठाया। एक एक दिन में दो तीन माला, चार माला ऐसे। तो महाराज जी जैसे कथा करते या गीता जी पाठ कराते या ऐसे सत्संग कराते तो उसमें बैठा। तो बैठने के बाद अपने आप धीरे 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 इसका मन शुद्ध हो गया। भगवान का दर्शन करना, परिक्रमा करना, ठाकुर जी के लिए प्रार्थना करना, ये सब किया तो इसका मन अपने आप शुद्ध हो गया। जैसे बालक होता है, ऐसे उड़िया भाषा है तो हिंदी तो जानता ही नहीं, इसको हिंदी सिखाया, धीरे धीरे हिंदी सीखने लगा। फिर महाराज जी कृपा से एक एक उनको श्लोक पढ़ाया, एक दिन में एक श्लोक याद कराया। धीरे धीरे ऐसे करते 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 लगभग आज को ग्यारह महीना चल रहा है, ग्यारह महीना हो गया इसको। पूरी गीता तो याद हो गई चार पाँच महीना पहले, लेकिन अब तैयार करते करते थोड़ा नंबर वाइज उल्टा सुल्टा कहीं से भी कैसे पूछिए, अभी बताया तो ऐसे ही उसको धीरे धीरे करते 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 लगा रहा हर समय। और थोड़ा उत्तम मध्यम भी होता है उसके बीच बीच में, क्योंकि बच्चे हैं और बच्चों को तैयार कराने के लिए सब करना पड़ता है। यदि नहीं करें, केवल बच्चों को प्यार दे के पढ़ाएंगे, सो हो ही नहीं सकता। और भी हमारे आश्रम में महाराज लोग हैं, इसको बार बार पूछते हैं, उल्टा सुल्टा पूछते, उसको तैयारी करने के लिए प्रेरित करते। और तो हमारे महाराज जी है, ये जो ब्रह्मर्षि वाटिका है श्रीधाम वृंदावन में यमुना पुलिन के पास है, यह टटिया स्थान के पास ही है। अभी अभी शुरू हुआ है ये महाराष्ट्र वन ब्रह्मर्षि वाटिका श्री महाराज जी के द्वारा। यहाँ गुरुकुल है ये। अभी तो लॉकडाउन के कारण अभी यहाँ बच्चे कोई आए नहीं इतना, अभी ये पहला ही है। इसका नाम यहाँ महाराज जी रखे गीता बॉय, इसका नाम है गीता बॉय।
अच्छा।
कि जैसे गूगल बॉय होता है ऐसे इसका नाम है गीता बॉय। नारायण दास है, इसका भी यूट्यूब चल रहा है अभी।
अच्छा।
हाँ, मेरे राम प्यारे और गीता बॉय के हिसाब से यूट्यूब चल रहा है इसका। इसमें इसका अभी सप्तम अध्याय का हम छोड़े हैं और छोटा छोटा जो जो श्लोक है छोड़े हैं इसका भी चलता है। यही यहाँ जब आया याद करने के लिए, मतलब आया जब ये के लिए, तो महाराज जी के चरण में रह करके ये गीता जी को याद करने लगा। लगभग याद करते करते अब पूरी हो गई इसकी
जैसे इन्होंने कहा गूगल में सर्च किया जाता है कोई भी, ये तो गीता गीता हो गया क्या?
गीता वय।
गीता भाई, गीता का कोई भी श्लोक यहाँ सर्च किया जा सकता है, कोई भी सर्च करना है गीता का श्लोक श्लोक सर्च कर सकते हो।
हाँ हाँ
लेकिन अभी इनको जैसे उनका अर्थ अभी तक
हाँ, अभी अर्थ नहीं, अभी तो पहले पहले माध्यम में क्या होता है, बालक है, इसको अर्थ का भी ज्ञान नहीं होगा, इसलिए पहले इसको क्या है, स्मरण किया जाता है। स्मरण कर ले पहले, फिर उसके बाद अर्थ, धीरे धीरे अर्थ होगा, उसके फिर पद अन्वय, इसका सब धीरे धीरे इसको बता दिया जाएगा।
ऐसा तो नहीं होता, मैंने सुना है कि कुछ पुनर्जन्म होता तब इतनी बड़ी बुक है, इतनी बड़ी गीता है यार,
अब हो सकता है तो भगवान की कृपा, आप भी जानते हैं।
क्योंकि बड़े बड़ों को याद नहीं होती, हम बीस बीस तीस।
हाँ, कितने कितने सालों रहने पर भी हम लोग भी इतना जल्दी नहीं हुआ था, इसको जितना जल्दी हुआ। जैसे नंबर वाइज जो उल्टा सुल्टा है, ये तो कोई ऐसे पूर्व होगा, जैसे योग भ्रष्ट कहा गया है गीता जी में, ऐसे ही हो सकता है।
लेकिन भगवान की कृपा है, संत महात्माओं की कृपा है। अब देखो बालक क्या करता है। अब यहाँ नारद भक्ति सूत्र भी याद है, दस सूत्र अभी नारद भक्ति सूत्र क्या याद है। अब धीरे धीरे आगे ये याद भी करेगा। इसके बाद इसका व्याकरण का अध्ययन कराएंगे। अब यहीं गुरुकुल में होता है, व्याकरण पढ़ाया जाता है, भागवत महाराज जी पढ़ाते हैं और गीता जी, भक्तमाल, ये सब सारा अध्ययन किया जाता है यहाँ।
जैसे कि ऐसे बच्चों को जैसे आज की तारीख में जैसे स्कूल में पढ़ रहे हैं तो मेरी एक इच्छा होती है, मैंने प्रधानमंत्री को भी लेटर लिखा था, अपने योगी आदित्यनाथ को भी लेटर लिखा था कि, कि स्कूलों में अगर गीता का पाठ अध्याय परमानेंट हो जाए तो शायद तक हमारे धर्म की रक्षा सही से हो सके।
हाँ, ये तो सही बात है। यदि ऐसे सिलेबस में लगा दिया जाए, धार्मिक ग्रंथ हो तो हमारे धर्म की सुरक्षा के लिए बहुत बढ़िया होगा। क्यों धर्म के प्रचार के लिए आजकल जो ऐसे इंग्लिश ये कर रहे वो कर रहे वो कर रहे, इससे क्या होगा? इससे कुछ होने वाला है नहीं। यदि आप चाहें तब ऐसे गीता जी के ग्रंथ हो या धार्मिक ग्रंथ कुछ भी हो, इसको यदि रखा जाए तब इससे बढ़िया हो सकता है।
और जैसे कि आप इनको गीता अध्याय करवाया, याद करवाया, आपको अभी कुछ माताएं भी देख रही हैं जिनके इतने इतने छोटे बच्चे हैं और पिता भी देख रहे हैं और बच्चे भी देख रहे हैं, क्योंकि मेरा बुलेटिन पूरे परिवार के साथ बैठ के देख सकते हैं, तो आप उनको, उन परिवार की फैमिली बैठी है, उनको क्या कहना चाहोगे आपकी तरफ से?
अब ये है कि जैसे बालक है, पूर्व जन्म का जो संस्कार है ही पहले है, उनको अभी से ही संस्कार देंगे तो धर्म की प्रवृत्ति के लिए यदि संस्कार दिया जाए, इस इस मार्ग में इसको बढ़ाया जाए तो वो बढ़िया हो सकता है। अब आगे जाके धीरे धीरे ये इस मार्ग में जाने के बाद यदि उसको गीता जी हो या भागवत हो या संत महापुरुषों के चरणारविंद में रह कर कुछ भी अध्ययन करे तो इससे क्या होगा, आगे जाके जैसे यदि गृहस्थ आश्रम हो या सन्यासी आश्रम हो, कुछ भी आश्रम में वो रहे, सबसे बढ़िया बन पाएगा वो, और उससे हमारे देश के लिए बहुत हितकारक होगा।
जैसे बहुत सही और सटीक बात की, किसी भी आश्रम में रहें कोई बड़ी बात नहीं होती है कि आश्रम कौन सा है। मैं तो कहता हूँ गृहस्थ सबसे बड़ा आश्रम अगर रहें तो सही अगर पालन करें, गृहस्थ से बड़ा आश्रम हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो चारों आश्रमों का पालन करता है, पहली बात तो। और ये गीता के अध्याय आपको बच्चों को संस्कार दीजिए, बच्चों को विद्या दीजिए, दो ही चीज़ दीजिए बच्चों को। धन दिया हुआ खर्च हो जाएगा। हमारे एक राजस्थान में कहावत है, अगर बेटा सपूत है क्यों धन सींचे, अगर बेटा कपूत है क्यों धन सींचे। सपूत होगा तो कर लेगा, कपूत होगा होगा वो भी उड़ा देगा। तो बच्चों के लिए धन ना सींचे, पैसा जमीन जायदाद की आवश्यकता नहीं है। अच्छे संस्कार दीजिए, अच्छी विद्या दीजिए, तो बच्चों का आप कल्याण कर पाएंगे, बच्चों के जीवन में आप अच्छे गार्जियन बन पाएंगे और बच्चों की पीढ़ी भी आपको याद रख पाएगी। हाँ, अन्यथा कहेंगे मैंने माता पिता ने ये मुझे नहीं दिया, उस क्योंकि बच्चा तो नादान होता है, कच्ची मिट्टी होते हैं। दीपक बनाओगे दीपक की वैल्यू बनेगी, अगर घड़ा बनाओगे घड़े की वैल्यू बनेगी, अगर गमला बनाओगे गमले की वैल्यू बनेगी, अगर उसी मिट्टी से अगर मूर्ति बना दोगे वो पूजनीय बन जाएगा। तो आपको है आप क्या बनाना चाहते हो अपने बच्चों को, और जो स्कूल के टीचर देख रहे हैं वो मेरी बात को शायद तक समझ चुके होंगे, उनसे भी निवेदन करूंगा अपने स्कूल में गीता कंपटीशन, गीता प्रतियोगिता रखिए। और मैं आपको सभी को कह रहा हूँ, और जिन भाइयों को साधक संजीवनी चाहिए, मैं निःशुल्क आपको नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, इस पर मैसेज कीजिए, साधक संजीवनी आपके घर तक निःशुल्क पहुंचेगी। आपको पूरा एड्रेस भेजना, बाकी कुछ नहीं करना है, पूरा एड्रेस भेजना है और आपके घर तक साधक संजीवनी निःशुल्क पहुंचेगी। क्योंकि मैंने साधक संजीवनी स्वामी राम सुखदास जी के सानिध्य में या उनके मार्गदर्शन के अनुसार मेरी तरफ से, जनता की आवाज़ की तरफ से आपको निःशुल्क वितरण हो रही है। तो आप लीजिए और वो घर पे अध्ययन कीजिए। घर में कैद बना के रखने के लिए साधक संजीवनी कोई ना मंगवाए। कैद अगर आपको रखा जाए तो कैसा रखा जाए? साधक संजीवनी एक संत हैं, वो आपके घर पधारेंगे तो आपका जीवन वैसे ही धन्य हो जाएगा, घर वैसे ही पवित्र हो जाएगा। तो आज इनके साथ हमने जो वार्तालाप की, संवाद किया, किस प्रकार लगा, हमने इनके गुरुजी से आशीर्वाद लिया, किस प्रकार लगा, इनके ज्ञान विद्या को देखते हुए, श्लोकों को याद करते हुए देखते हुए आपके विचार है वो कमेंट करके ज़रूर बताना। इनके लिए अगर आपके जो भी हो विचार ज़रूर बताना, और मैं कोशिश करूँगा अगर यहाँ पर और भी जो इनके सहपाठी मिलेंगे, इनके गुरुजी से जो इनको इनके गुरुजी हो गए, उनसे हम जल्दी मुलाकात होगी, उनसे एक सत्संग शुरू हो रही है, कोशिश कर रहा हूँ भगवत गीता के ऊपर होगी उनकी और गीता के ऊपर भी होगी, वो भी मैं जानना चाहूँगा, उनके जीवन के बारे में जानना चाहूँगा और इस आश्रम के बारे में अलग से एक आपको बुलेटिन दूंगा। इस आश्रम के इनके स्थान, इनके मिलने के स्थान, वो भी मैं आपको अलग से पूरा आश्रम के बारे में जानकारी दूंगा, जिससे कि आप सही जगह सही से पहुंच पाएंगे। फिर मिलते हैं नए संत महात्मा के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, राधे राधे। हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं।